Hey everyone, I am Pawan from TCML and आज का हमारा क्वेश्चन है कि बताइए Bad Cholesterol किसे कहते हैं एंड Good Cholesterol किसे कहते हैं। एंड मैं आपको आंसर के लिए फ्यू सेकंड दे रहा हूं। I hope आप सभी ने आंसर सोच लिया होगा। एंड जो Bad Cholesterol है वो कौन सा होता है? LDL, यानी कि Low Density Lipoprotein, इसे हम क्या बोलते हैं? Bad Cholesterol. एंड इसका जस्ट अपोजिट क्या होता है? Good Cholesterol, यानी कि जो HDL होता है ना, High Density Lipoprotein, इसे हम क्या बोलते हैं? Good Cholesterol. और मैक्सिमम स्टूडेंट के माइंड में ये कन्फ्यूजन जरूर होता है कि HDL Good Cholesterol है कि Bad Cholesterol है, या फिर बोल दीजिए LDL Bad Cholesterol है कि Good Cholesterol है। तो ओवरऑल ये कन्फ्यूजन आपके माइंड में ना हो तो इसके लिए हमने एक निमोनिक बनाया है और वो क्या है? BALD. आपको यहाँ पर साफ साफ दिख रहा होगा BALD। एंड BALD को हिंदी में क्या बोलते हैं? गंजा। एंड मैं आपको दिखा भी देता हूँ। तो देखिए आप अभी यहाँ पर एक BALD पर्सन की इमेज देख रहे हैं, या फिर बोल दीजिए एक गंजे पर्सन की इमेज देख रहे हैं। एंड यही क्या है हमारा निमोनिक। देखिए ना, BALD यानी गंजा। और देखिए जो BALD है ना, इसके स्टार्टिंग के जो टू अल्फ़ाबेट है बी ए, ये क्या शो कर रहे हैं? Bad Cholesterol को, क्योंकि जब हम बेड लिखेंगे तो उसके स्टार्टिंग में क्या आता है? बी ए, और BALD में भी क्या आता है? बी ए। तो ओवरऑल बी ए का मतलब क्या है? Bad cholesterol. And L D का मतलब क्या है? Low Density Lipoprotein, क्योंकि LDL के स्टार्टिंग में क्या आता है? एल डी, और BALD के लास्ट में क्या आता है? एल डी। ओवरऑल बात न्यू है कि जो BALD निमोनिक है ना, ये क्या शो कर रहा है कि जो Low Density Lipoprotein होता है वो क्या होता है? Bad Cholesterol होता है। एंड इसका जस्ट अपोजिट क्या होता है? Good Cholesterol, यानी कि जो High Density Lipoprotein होता है, HDL होता है, ये क्या होता है? Good Cholesterol होता है। एंड आज की हमारी वीडियो यहीं पर फिनिश होती है।